आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल आप दासी तित्री आरब हो जाएगी नक्षतर आज का असुनी रणे वाया रात्री के दस बच का उननचास मियंद तक तदवान भरन भरनी नक्षतर आरब हो जाएगा वत्योहर में आज मोक्षदा एक आदसी का व्रत है इसमार्त के लिए मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के धर्मसिछा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूरोग जान सकते हैं एक-एक मोरतों गया में जान सकते हैं आज के संपूर रासीफल के वीडियो में हम जाने वाले कुल 12 रासईयों का आज का रासीफल साथ हम जाने आज का सुप समय, असुप समय, दिसासूल, सुब खादे रासी उसार क्या खाद बता शुब रेगा, कौन सारंग शुब रहेंगा, लकिन नमर क्या रहेंगा तो वीडियो में हमार साथ अंतग में रही है ताकि आपको संपूर्ण रासिफल की जानकारी हो पाए रासिफल का वीडियो पसंद आज जानकारी अच्छी लगए तो उसे लाइक तुझार करें साथ ही कमेट बॉक्स में जैस्षी करें चोड़ लिक है तो आज के बारा रासिफल आपको बताना आराम करों उससे पहले आए हम सभी मिलकर एक बार नजर डालने आज के गरहों की स्थेति पर क्योंकि गरहों की स्थेति पर पूरा रासी पर निर्भर करता है। आज चंद्रमा गुरु के साथ मेश रासी में केतु कन्या रासी में, सुक्र तुला रासी में, मंगल विष्चिक रासी में, बुद्ध सूरी धनु रासी में, सनी कुम रासी में, राहु आज मीन रासी में विराजित है। दोस्तों और प्रियेजनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ती भी आपको हो सकती है। लेकिन सचेत रहें। आज ना सिर्फ अजनवियों से बलकि दोस्तों से भी आपको साब्धान रहने की जरूरत है। बाहर गुमने की योजना बन सकती है तथा स्वादिष्ट भोजन करने का आउसर भी आपको प्राप्त हो सकता है। आज के दिन आपके लिए कई तरह से फाइदे मंद साबित हो सकते हैं। क्योंकि ऐसा लगता है कि कई चीजें आपके पक्ष में जाएंगी और आपको काडिय में सफलता की प्राप्ति होगी। आए जान लेते हैं व्यापार और धन के बारे में। जो जातक नोकरी करते हैं वे अपना कारी अच्छे तरीके से ही करें क्योंकि आज आपके बॉस की निजर आप पर बनी रहेगी। वैसे भी अपने कारी को इमानदारी पूर्वकी करना चाहिए। जो जातक व्यापार करते हैं या जिन्हें निवेश करना हैं वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेश करें तभी आपको आर्थिक लाव हो सकता है। विद्यार्थी की अगर बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। किनी जातकों को परेशान कर सकती है तो इससे बचने का प्रयास करें प्रेम सबंद की बात करें तो आज के दिन अपने जीवन साथी को भाबनात्मक तौर पर ब्लैक मेल करने से बिलकुल बचें इससे आपके रिस्ते अस्थाई तोर पर खराब हो सकते हैं आपके और आपके जीवन साथी के बीच आज किसी अजनवी के कारण नोगजोंक हो सकता है तो इससे भी बचने का प्रयास करें किसी भी बात पे लगने से पहले उसकी गहराई के बारे में सोचें आज के दिन ब्राउन राइस यानि की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेग जिसके फ्रसुप अगर आप अपना दिन खुसनमा बनाना चाहते हैं तो आपको मानसिक तनाओ और जंजटों से बच कर रहना चाहिए कुछ दिनों से आपका व्यक्ति का जीवन ही आपके ध्यान का केंदर है लेकिन आज आप सामाजी कारियों पर ज़्यादा ध्यान दे सक सकते हैं और किसी जुरत्वन व्यक्ति की मलत करने की कोशिज भी कर सकते हैं जातक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके विग्रे हुए कारी भी बनेंगे आर्थिक योद्नाओं के कारण आपके कई परेसानिया कम होंगी परिवार में सांती और आनद का माहोल बना रहेगा व्यापार और धन की बात करें तो नोकरी ये व्यविशाय जो भी काम आप करते हैं उसमें आपके सहयोग्यों का सहयोग आपको प्राप्त हो सकता है जिससे कारी अस्थल पर माहोल अच्छा बना रहेगा आज कई स्रोतों से धनलाब के योग भी आपके लिए बन सकते हैं व स्वास्ते की बात करें स्वास्ते के द्रिष्टी से आज के नपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ते पर ध्यान रखें खास करके मसारेदार खानों से बिल्कुल बचें प्रेम समंध की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्य का सा आएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग, गुलाबी रंग, लकी नमबर रहेगा 5, बात करेंगे मिथुन रासी की, मिथुन रासी में चंद्रमा आज 11 हुए स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुरूप आज के दिन आपके चिंताएं क कुछ कम होंगी, आपके कलपना सक्ती और सीजन सक्ती उभर कर सामने आएंगी, ऐसे में जो जातक साहित्य, लेखन और कला के छेत्रे से जुरे हुए हैं, उनको आज सफलता की प्राप्ती हो सकती है, आज कहीं आप यात्रा पे जा सकते हैं, अगर कोई पारिवारिक उल्ज पहले सोच समझ कर बोलें किसी प्रेमी जोरों को मिलवाने में आप मदाद कर सकते हैं, व्यापार और धन की बात करेंगर तो वित्तिय मामलों पर ध्यान देने की आविश सकता है, आज के दिन किया गया निवेस आपके लिए काफी फायदे मन सावित हो सकता है, लेकिन ताके छेतर के जो भी विद्यारति हैं, उनके लिए खास करके दिन अच्छा रहने वाला है, सफलता मिलने की संभावना बन रही है, स्वास्त की बात करें, तो स्वास्त की द्रिष्टि से आज के दिन आपके ठीक ठाक कहा जा सकता है, लेकिन अपने स्वंतान के स्वास्त क ध्यान रखें, उनके स्वास्त के कारण आपको चिंता थोरी रह सकती है आज, प्रेम समंध की बात करें, तो प्रेम समंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है, आज आपको महसूस हो सकता है, कि जीवन साथी के जीवन में आपके कितनी जरूरत है, आज के दिन नि आज दसमें स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा, लेकिन आज आप थोड़े भावुक भी हो सकते हैं, किसी की बातें आपको ठेस पहुंचा सकती हैं, तो ज्यादा भावनाओं में ना बहें, वरना आपके स्वाभिमान क सोभी से ठेस पहुंच सकता है, कुछ जातकों के पैसे दूसरों पर खर्च हो सकते हैं, जिससे घायलों जीवन में कुछ तनाव का सामना भी आपको करना पर सकता है, आपके जो भी प्रियेजन हैं वे आपके भरोसे और वादे की जरुरत को आज महसूस करेंगे, व्यापा से समन्धित आपको कहीं यात्रा पर जाना पढ़ सकता है, और यह आपके लिए लावदयक्सित होगा, तो यात्रा के मौके को हाथ से ना जाने दे, इस मौके का फाइदा जरूर उठावें, आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयों भी बन रहे हैं, विद्यार्थी तो आपका स्वास्थ ठीक रहेगा, प्रेम समन्ध की बात कहें, प्रेम समन्धों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाल है, आपका प्यार और आपका जीवन साथ ही, आपको कोई खुबसूरत सा उपहारत दे सकता है, आज के लिए दही खाएंगे तो आपके लिए सु भूठ बोलने से बचें, इससे आपको कुछ नुकसान हो सकता है, आज के लिए किया गया निवेस आपके लिए सुब रहेगा, फिर भी निवेस सोच समझ कर ही करें, आज आपके सुभाव में भाव उकता और काम उकता के अदिक्ता रहेगी, आज आपके मन में किसी परकार का भय बना रहेगा, मानसिक संतुलन बना के रखें, काम और घर बालों का दवाव, आज आपको थोरा गुसेल बना सकता है, आज के दिन यात्रा, मनोरंजन और लोगों से मिलना जुलना आपका होता रहेगा, व्यापार और धन की बात करेंगर, तो व्यापार में निवेस क करने की योग, आज बन सकते हैं, अगर अच्छी योजना बनाएंगे, तो आज आपके व्यापारिक प्रतिदोंधी, आपके सामने निर्वल साबित हो सकते हैं, विद्यार्थी की बात करेंगर, तो आज आपको पेट से समंधी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, आज आ माता का स्वास्त भी विगर सकता है, तो अपने माता के स्वास्त पर आपको ध्यान देने की जरूरत है, प्रेम समंध की बात करें, तो जीवन साथी से अच्छे समंध बनाने की कोसिस करें, उनके साथ आने वाई दिनों की योजनाएं सेयर करें, इससे आपके समंध करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पीला रंग लकी नम्मर एक रहेगा बात करेंगे अब कन्यारासि की कन्यारासिम चंद्रमा आठमें स्थान में अजबी राजित हैं जिसके फ्रसुब आज बेकार के सोच में आपका समय और उर्जाद का जोखी मिलने से बचें आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन हैं कुछ जात्कों के लिए आज की कई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे आपके द्वारा के काड़ी से आपको यस केरती और लाव की प्राप्ती भी होगी परिवार में सोहार्थपूर्ण वाता रहते व्यापार और धन की बात करें तो आज आपका ना चाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बढ़ते हुए खर्च पर नियंतन जोर रखें ये आपके व्यापार को प्रभवित कर सकते हैं विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन चंचल रह सक आज आपका मन पढ़ाई में कम लगेगा, फिर भिए अपने मन को पढ़ाई में लगावें शफलता ऐसी से मिलेगी। स्वास्थ की बात करत मामरी चोट और वाद विवाद से हानी हो सकती है आज आपके स्वास्थ में थोरे उताचराव आ सकते हैं तो अपने स्वास्थे पर ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंद की बात करत प्रेम समंदों में थोरे उताचराव आ सकते हैं जीवन साथी से हलकी नोगजों के संभावना भी बन रही है लेकिन बात में सब कुछ सामान ने भी हो जाएगा आज के दिन अगर दूद या दूद से बनीवी चीज़े खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लाल रंग लकी नम्मर पांच रहेगा बात मनोरंजन में बीदेगा स्वाधिष्ट भोजन की प्राप्ति होगी दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय विदाने का मौका आपको मिल सकता है आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सब के ध्यान का केंदर बने रहेंगे व्यापार और धन की बात क करें आपके व्यापार में वर्धी होगी कारेच छेतर में आपके कामकाज की सरहना भी होगी जल्दबाजी में फैसले ना करें इससे आपको जीवन में पस्ताना पर सकता है बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहेगा फोन और सो लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए प्रेम समंध की बात करें तो आज के दिन आपके प्रेम समंधों के लिए अनुकूल रहेगा आज आप अपने जीवन साथी को या ज़रू बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं इससे आपके प्रेम समंध सुद्र रिढ़ोंगे आ विष्चीकरासीन चंदर्मा आज छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुर्व आज आपके उदार सुभाव का गलत फाइदा उठाया जा सकता है तो सचेत रहें आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे आज आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है तो के लिए लाब्दायक सिद्ध हो सकता है व्यापार उधन की बात करें तो आज अगर कहीं निवेश करते हैं तो पहले उसके बारे में गहराई से जानने की कोशिस करें कोई भी कदम उठाने से पहले विश्ची से किस सलाह जोड़ लें तभी कहीं निवेश करें विद्यार् प्रति साब्धान रहने की जरुरत है कफ और पीट समंधी बिमारिया आपको परेशान कर सकती है प्रेम समंध की बात करें तो प्रेम समंधों की द्रिष्टी से आज के लिए आपके लिए अच्छा रहने वाला है जीवन साथी से सामान जस्यापका बना रहेगा आज किन सा आज पांचवें स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको अपने जिम्मेदारियों को समझने की आवश सकता है अपने जिम्मेदारी का निर्वाह करने का आज धंग से प्रयास करें आज आपका मन परसंद न रहेगा लेकिन आलस्य की अधिक्ता से कारियों मे आज आपके कारी भी प्रभावित हो सकते हैं और इसका प्रभाव व्याविशाइक छेतर में भी देखने को मिल सकता है ज्यादा लाव के लिए आपको अपने कारी परणाली में सुधार करने की आविश सकता है कुछ राजिकिये सहीयोग मिलने की संभावना भी बन रही है संत पर्ति प्रतिदंगडी आज सांधर रहेंगे. विद्यार्थी की बात करते दि, विद्यार्थीओं के लिए आज किन सामॉणने रहने वाले मेनद करें सफलता की प्राप्पिए आपको होगी. स्वास्ते की बात करते आज आज आप रहने वाले हैं, बात किम मकर राशिंगी, मकर राशिंगी चंद्रमा चोथे के अस्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुब आज आपके घर तथा कारे अस्थल में बेहतर वातावरन रहने से आपको काफी परसनता होगी, मित्रों या पडिवार के सलस्यों के साथ मोज मस्ती भरी यात्र आपको सुकुन दे सकती है आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ कुछ मतवेद वरकर सामना आ सकते है साथ ही लोग आपको आज समझ नहीं पाएंगे अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहीयोगी भी आपसे नाराज हो सकते है नोकरी करने वाले जात्कों के लिए आज करने अच्छा रहने वाले उच्छ पतादिकारी आपके कारियों के सरहना कर सकते है सरकारी कारियोशाजब को सफलता मिलेगी अपनों से मनमुटाव होने की संभावना भी बन रही है तो उन से अच्छे समन बना के रखें व्यापार और धन की बात करें तो आज रोजगार प्राप्ति के प्रियास आपके सफल रहेंगे नोकरी करने वालों के लिए आज देन बढ़िया रहने वाला है व्यापारी वर्ग आज थोरा समल कर रहें विद्यार्थी की बात करें चंद्रमा के चोथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक्षाकरी जदा चंचल रह सकता है पढ़ाई से आपका ध्यान भटक सकता है तो अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान लगावें सफलता इसी से मिलेगी स्वास्थ की बात करें स्वास्थ के दिर्शी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्थ का ध्यान रखें किनी किनी जातकों को गयास से समंधित समस्या रह सकती है प्रेम समंध की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम समंधों के लिए थोड़ी सी खटास उत्पन कर सकता है जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं तो आपको मतभेदों से बिल्कुल बचना चाहिए, आपको अपने प्रेम समंधों के परती सचेत रहना चाहिए, हो सकता आपका जीवन साथ ही आज आपके लिए प्रयाप समय ना निकाल पाए, तो उन्हें समझने का भी प्रयास करें, आज के जौ या जौ से बनी वीचिये तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग भगवारंग लकी नमर आठ रहेगा, बात केंगे कुमरासी की, कुमरासी में चंदरमा तीसरे स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुब आज के लिए आपके लिए अच्छा रहने वाल हैं, आज आपको म ये व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है, कारी स्थल पर परिश्रम के अनुरूप लाभकी प्राप्ति भी होगी, कीमती वस्तों को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भैबना रह सकता है, आज आपके लिए नया कारी करने के लिए अच्छा दिन है, व् व्यापार और धन के दिश्टी से आज की नप के लिए अच्छा रहने वाला है, आज रोजगार के लिए क्या गया प्रियास आपका सफल रहेगा, व्यापार और धन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज के लिए सामानने रहने वाला ह मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के देश्टी से आज की नप के लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है बुजुग जातकों को पुरानी विवानियों से कष्ट हो सकता है तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंद की बात करें तो आज पती पत्नी के बीच प्रेम समंद अच्छा बना रहेगा समंदों में मधूरता बनी रहेगी अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं ये आपके प्रेम समन्द के लिए अच्छा ही रहेगा आज के दिन अंकोरी तनाज खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग आस्मानी रंग लकी नमर पांच रहेगा बात करेंगे मीन दासी की मीन दासीन चंदरमा दूसरे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आप कोट काचारी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है वानी और वैभार में सयम रखना आवस्यक है आज आप किसी बात को लिएकर भावुग हो सकते हैं आज किने अपने खर्चों पर नियंतन रखें आज आपके खर्चे बढ़ सकते हैं कुछ जातकों को लंबा सफरते करना पर सकता है जो काफी भाग दोर भरा भी रहेगा लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फाइदेमन सबित हो सकती है व्यापार और धन की बात के तनोकरी और व्यापार से जुरिजा तक अपने ओफिस या व्यापार से सम्मंदित लोगों से अगर आपको कहीं निवेश करना है तो सोश समझ कर ही करें वरना आपको नुक्सान हो सकता है विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है आज के इन सोशल मीडिया में ज्यादा समय बरबाद ना करें है. अपने पढ़ाई पड़े ध्यान दें। स्वास्था की बात कर्याएं आपके यह अपके विवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी से आपका बना रहेगा आज के लिए बादाम खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लगी नमर एक रहेगा तो मितर ये तो थाज के बारा रासी का रासी फल आप जालनेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय आने की गुड़ी काल सुबह के 8 बच का 27 मेर्ट लेकर सुबह के 9 बच का 44 मेर तक इस समय में कोई भी छोटा मुटा कारी करेंगे तो इसमें आपको सबलतात लगेगी आज का असुब समयाने की राहुकाल दिन के 11 बच कर 2 मेरश लेकर दिन के 12 बच कर 19 मेर तक रहने वाला है इस समय में करवी छोटा मुटा कारी करने से बचिये, इसमें आपको और सफलता हाथ लग सकती है दिसासुल पस्चिन दिसा में आज है, पस्चिन दिसा में किसी भी खास प्रियोजन से यातारम ना करें, यहाँ आपको नुक्सान हो सकता है सुब खाद्याच का मेठी दे रहने वाल है, मेठी देखा कर यातारम करेंगे, किसी नही कारे को करेंगे, इसमें आपको सफलता हाथ लगेगी तो में तो यह दो थास का संपून, विस्तित और सटीक रासिफल इसी तरह की अनिग्यान वर्दक वीडियो के लिए जूर रहें, धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं, धर्मसिक्षा, जै माता दिन